हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल gk gyan 2.5 में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को सीटेट परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास एवं उनकी चार अवस्थाओं के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जीन पियाजे सर्वप्रथम संज्ञानात्मक पक्ष का क्रमबद्ध व वैज्ञानिक अध्ययन स्विट्जरलैंड के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के द्वारा किया गया। संज्ञान प्राणी का वह व्यापक और स्थायी ज्ञान है जिससे वह वातावरण, उद्दीपक जगत, बाह्य जगत के माध्यम से ग्रहण करता है। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक पक्ष पर बल देते हुए संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसलिए जीन पियाजे को विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। विकासात्मक मनोविज्ञान के अंतर्गत शुरू से अंत तक अर्थात गर्भावस्था से वृद्धावस्था तक का अध्ययन किया जाता है। विकास प्रारंभ होता है गर्भावस्था से। संज्ञान विकास शैशवावस्था से प्रारंभ होकर जीवन पर्यंत चलता रहता है। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को चार अवस्थाओं में समझाया है। जीन पियाजे की पहली अवस्था है संवेदी पेशी अवस्था या इंद्रिय जनित अवस्था। यह अवस्था जीरो से दो वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालकों में निम्न लक्षण उत्पन्न होते हैं जो इस प्रकार हैं। जन्म के समय शिशु बाह्य जगत के प्रति अनभिज्ञ होता है। धीरे धीरे वह आयु के साथ साथ अपनी संवेदनाएं व शारीरिक क्रियाओं के माध्यम से बाह्य जगत का ज्ञान ग्रहण करता है। वह वस्तुओं को देखकर व सुनकर, स्पर्श करके, गंध के द्वारा तथा स्वाद के माध्यम से ज्ञान ग्रहण करता है। छोटे छोटे शब्दों को बोलने लगता है।
हमहू तो यही।
परिचितों का मुस्कान के साथ स्वागत करता है तथा अपरिचितों को देखकर भय का प्रदर्शन करता है। जो बालक होता है वह परिचितों को देख कर के मुस्कान से स्वागत करता है तथा अपरिचित लोगों को देखकर वह डर जाता है या भय का प्रदर्शन करता है। दूसरी अवस्था है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। यह अवस्था दो से सात वर्ष तक होती है। इस अवस्था में दूसरे के संपर्क में खिलौनों से अनुकरण के माध्यम से बालक सीखता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को खिलौनों की आयु भी कहा जाता है। इसी अवस्था को खिलौनों की अवस्था भी कहा जाता है। शिशु गिनती गिनना, रंगों को पहचानना, वस्तुओं को क्रम से रखना, हल्के भारी का ज्ञान होना, माता पिता की आज्ञा मानना, पूछने पर नाम बताना, घर के छोटे छोटे कार्यों में मदद करना आदि सीख जाता है। लेकिन वह तर्क वितर्क करने योग्य नहीं होता, इसीलिए इसे अतार्किक चिंतन की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। वस्तु स्थायित्व का भाव जागृत हो जाता है।
पानी दौड़ाए सब दिन बाद तो सूखे लगे पानी दौड़ाए तो भराए।
निर्जीव वस्तुओं में सजीव चिंतन करने लगता है, इसे जीववाद कहते हैं। प्रतीकात्मक सोच पाई जाती है, अनुकरणशीलता पाई जाती है। शिशु अहमवादी होता है तथा दूसरों को कम महत्व देता है।
सब यहाँ से गाड़ी भेज दो।
वैसे दवाई चली जाए आज बढ़िया है।
हम ढूंढे हमका दिखा नहीं कोना नहीं कोई मिला सकते हो।
तीसरी है स्थूल या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। यह अवस्था सात से बारह वर्ष तक होती है। इस अवस्था में तार्किक चिंतन प्रारंभ हो जाता है, लेकिन बालक का चिंतन केवल मुहूर्त प्रत्यक्ष वस्तुओं तक ही सीमित रहता है। वह अपने सामने उपस्थित दो वस्तुओं के बीच तुलना करना, अंतर करना, समानता व असमानता बतलाना, सही गलत व उचित अनुचित में विविध करना आदि सीख जाता है।
क्या निजी
नहीं अपन बढ़ाते दूसरे बढ़ाते।
इसीलिए इसे मूर्त चिंतन की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है।
तीन रुपया।
बालक दिन, तारीख, समय, महीना, वर्ष आदि बताने योग्य हो जाता है। उत्क्रमणीय शीलता पाई जाती है, इसीलिए इसे पलावटी अवस्था के नाम से भी जाना जाता है।
भाषा एवं संप्रेषण योग्यता का विकास भी इसी अवस्था में हो जाता है। चौथी अवस्था है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। यह अवस्था बारह वर्ष के बाद से प्रारंभ होती है। इस अवस्था में किशोर मूर्त के साथ साथ अमूर्त चिंतन करने योग्य भी हो जाता है। इसीलिए इसे तार्किक चिंतन की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। इस अवस्था में मानसिक योग्यताओं का पूर्ण विकास हो जाता है। इस अवस्था में परिकल्पनात्मक चिंतन पाया जाता है। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रवर्तक इस सिद्धांत के प्रतिपादक या प्रवर्तक जीन पियाजे को माना जाता है, जो कि स्विट्जरलैंड के निवासी थे। जीन पियाजे एक मनोवैज्ञानिक और आनुवंशिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट थे। वह सबसे अधिक संज्ञानात्मक विकास के अपने सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध हैं। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इस बात पर ध्यान देता है कि बचपन के दौरान बच्चे बौद्धिक रूप से कैसे विकसित होते हैं। पियाजे के सिद्धांत से पहले बच्चों को अक्सर केवल मिनी वयस्कों के रूप में सोचा जाता था। पियाजे ने सुझाव दिया कि जिस तरह से बच्चे सोचते हैं, वह उस तरह से अलग है जिस तरह से वयस्क सोचते हैं। उनके सिद्धांत का मनोविज्ञान के भीतर एक विशिष्ट उपक्षेत्र के रूप में विकासात्मक मनोविज्ञान के उद्भव पर जबरदस्त प्रभाव था और शिक्षा के क्षेत्र में बहुत योगदान दिया। उन्हें रचनावादी सिद्धांत के एक अग्रणी के रूप में भी श्रेय दिया जाता है, जो बताता है कि लोग अपने विचारों और अपने अनुभवों के बीच की बातचीत के आधार पर सक्रिय रूप से दुनिया में अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। 2002 के एक सर्वेक्षण में पियाजे को बीसवीं शताब्दी के दूसरे सबसे प्रभावशाली मनोवैज्ञानिक के रूप में स्थान दिया गया था। जीन पियाजे का शिक्षा में योगदान। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, बाल केंद्रित शिक्षा पर बल दिया।
जीन पियाजे ने शिक्षण में शिक्षक की भूमिका को महत्वपूर्ण बताते हुए कहा कि शिक्षक को बालक की समस्या का निदान करना चाहिए, बालकों के अधिगम के लिए उचित वातावरण तैयार करना चाहिए। जीन पियाजे ने बुद्धि को जीव विज्ञान के स्कीमा की भांति बदलकर बुद्धि की एक नवीन व्याख्या प्रस्तुत की। जीन पियाजे ने आत्मीयकरण, समंजन, संतुलितनीकरण व स्कीमा जैसे नवीन शब्दों का प्रयोग कर शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया। स्कीमा वातावरण द्वारा अर्जित संपूर्ण ज्ञान का संगठन ही स्कीमा कहलाता है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न इस प्रकार हैं। पियाजे के सिद्धांत को और किस नाम से भी जाना जाता है? तो इस सिद्धांत को विकास अवस्था सिद्धांत या संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत कहा जाता है। पियाजे के अनुसार व्यक्ति के किस विकास में उसके जीवन के किसी भाग का विशेष योगदान होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बचपन। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में मुख्यतः किन दो बातों को महत्वपूर्ण नाम माना है? संगठन व अनुकूलन को। तार्किक चिंतन की क्षमता का विकास किस अवस्था में होता है? औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। व्यक्ति व वातावरण के संबंध को कौन सा बाह्य रूप से प्रभावित करता है? अनुकूलन। समस्या समाधान की क्षमता का विकास किस अवस्था में होता है? अमूर्त या औपचारिक संघ क्रियात्मक अवस्था में। जीन पियाजे का जन्म कब हुआ? नौ अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। पियाजे का सिद्धांत किस पद्धति से सीखने पर बल देता है? खोज पद्धति से सीखने पर बल देता है। पियाजे के अनुसार दस वर्ष या उससे बड़े उम्र के बच्चे किस प्रकार की नैतिकता प्रदर्शित करते हैं? स्वतंत्रता आधारित नैतिकता प्रदर्शित करते हैं।
जीन पियाजे की प्रसिद्धि का प्रमुख कारण क्या था? बाल विकास पर किए गए उनके द्वारा कार्य। पूर्व संक्रिया अवस्था में प्रकट होने वाले लक्षण को कितने प्रकार में विभाजित किया गया है? उत्तर दो, एक पूर्व प्रत्यात्मक काल दो से चार वर्ष, दूसरा अंतः प्रत्यात्मक काल चार से सात वर्ष। संवेदी पेशी अवस्था को कितने भागों में बांटा गया है? संवेदी पेशी अवस्था को छह भागों में बांटा गया है। उन छह अवस्थाओं के नाम हैं। एक सहक्रियावस्था, दो प्रमुख वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, तीन गौण वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, तीन गौण सिकमेटा की समन्वय की अवस्था, पाँच तृतीय वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, छह मानसिक सहयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था। जीन पियाजे ने किस उम्र के बच्चों का अवलोकन और साक्षात्कार किया था? चार से बारह वर्ष के बच्चों का। बाहरी सत्ता के आधार पर नैतिक चिंतन करने वाले बच्चे किस धारणा में विश्वास करते हैं? तुरंत न्याय की धारणा में। जीन पियाजे कौन थे? जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक मनोवैज्ञानिक चिकित्सक थे। पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत किससे संबंधित है? मानव बुद्धि की प्रकृति एवं उसके विकास से। यह सिद्धांत किसकी प्रकृति के बारे में बतलाता है? ज्ञान की कैसे प्राप्त व उपयोग होता है। यह सिद्धांत बताता है कि ज्ञान की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं और उसका उपयोग शिक्षा में कैसे किया जाता है। जीन पियाजे ने कौन सा सिद्धांत दिया था? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thanks for watching.